Hello friends, welcome to English Literature Guide. आज हम डिस्कस करेंगे क्लासिकल संस्कृत पोइट कालिदास के बारे में एंड इनके लिखे प्ले अभिज्ञान शाकुंतलम के बारे में। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। कालिदास संस्कृत लिटरेचर के ग्रेटेस्ट राइटर माने जाते हैं। ज़्यादातर हिस्टोरियंस कालिदास का time third and sixth century के बीच का मानते हैं। कालिदास के पॉपुलर वर्क्स हैं Malavikagnimitra, Vikramorvashiyam, Abhijnana Shakuntalam and poems like Raghuvansh, Kumar Sambhav and Meghdoot. Kalidas के सभी plays Hindu mythology, epics and legends पर बेस्ड हैं। प्ले अभिज्ञान शाकुंतलम भी महाभारत के आदि पर्व में लिखी king Dushyant and queen Shakuntala के love, marriage, separation and reunion पर बेस्ड है। अभिज्ञान शाकुंतलम का मीनिंग है the recognition of Shakuntala by a token. Play की लीड कैरेक्टर शकुंतला है। सर विलियम जॉन्स ने इस प्ले को 1789 में इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था। ये फर्स्ट इंडियन प्ले था जिसे इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया। अभिज्ञान शाकुंतलम को संस्कृत एंड वर्ल्ड लिटरेचर के बेस्ट वर्क्स में काउंट किया जाता है। प्ले अभिज्ञान शाकुंतलम में टोटल सेवन एक्ट्स हैं और प्ले की स्टार्टिंग होती है एक प्रोलोग से। तो बात करते हैं प्रोलोग की। प्रोलोग में सबसे पहले भगवान शिव की प्रेयर होती है। इसके बाद प्ले का डायरेक्टर एंड एक्ट्रेस स्टेज पर आते हैं। डायरेक्टर को सूत्रधार भी कहा गया है। डायरेक्टर ऑडियंस को बताता है कि आज वो फेमस कालिदास के प्ले अभिज्ञान शाकुंतलम को परफॉर्म करने वाले हैं। इसके बाद डायरेक्टर एक्ट्रेस से समर सीजन पर एक सॉन्ग सुनाने को कहता है। एक्ट्रेस सॉन्ग सुनाती हैं। सॉन्ग ख़त्म होने के बाद डायरेक्टर कहता है कि सॉन्ग तो कंप्लीट हो गया, अब हमें ऑडियंस के लिए कौन सा प्ले परफॉर्म करना चाहिए। एक्ट्रेस कहती हैं कि अभी कुछ ही देर पहले तो आपने बताया कि हम आज अभिज्ञान शाकुंतलम परफॉर्म करने वाले हैं। डायरेक्टर कहता है कि याद दिलाने के लिए शुक्रिया, वरना मैं तो इतना मेलोडियस सॉन्ग सुनकर प्ले के बारे में भूल ही गया था। एकदम उसी तरह जिस तरह हमारे आज के प्ले का हीरो दुष्यंत एक डियर को चेज़ करते हुए ये भूल जाता है कि वो कण्व ऋषि के आश्रम में एंटर हो गया है। और इसके बाद act one the chase start होता है। King of Hastinapur Dushyant chariot पर सवार होकर हिमालयाज के एक फॉरेस्ट में मालिनी रिवर के पास एक डियर को चेज़ कर रहे थे। तभी वहाँ दो ऋषि आते हैं और उन्हें हंटिंग करने से रोकते हैं। उनमें से एक कहता है कि आप कण्व ऋषि के आश्रम की बाउंड्री में हैं और इस बाउंड्री में आने वाले किसी भी एनिमल को आप हंट नहीं कर सकते। किंग दुष्यंत अपनी इस भूल के लिए माफ़ी मांगते हैं। राजा की अपॉलोजी से खुश होकर ऋषि उन्हें ब्लेसिंग देते हैं कि भगवान उन्हें एक ऐसा बेटा दे जो हेवन एंड अर्थ दोनों पर रूल करे। किंग ऋषियों की इस ब्लेसिंग से बहुत खुश होते हैं क्योंकि उनकी किसी भी क्वीन से उन्हें बेटा नहीं था। इसके बाद ऋषि उन्हें सेज कण्व के आश्रम में आने के लिए इनवाइट करते हैं। तो दुष्यंत कहते हैं कि उन्हें कण्व ऋषि की ब्लेसिंग्स पाकर बहुत खुशी होगी। तो ऋषि कहते हैं कि कण्व ऋषि तो यहाँ नहीं हैं, वो सोम तीर्थ गए हैं, लेकिन उनका वेलकम करने के लिए उनकी डॉटर शकुंतला आश्रम में ही है। दुष्यंत एक राजा की तरह नहीं बल्कि एक कॉमन मैन की तरह आश्रम जाने का डिसाइड करते हैं।
आश्रम में एंटर होते ही वो कुछ गर्ल्स को देखते हैं जो प्लांट्स को पानी दे रही थीं। इनमें से एक की एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ब्यूटी दुष्यंत को अट्रैक्ट करती हैं। दुष्यंत वहीं एक ट्री के पीछे से छुपकर उन्हें देखने लगते हैं। दुष्यंत को पता लगता है कि उस लड़की का नाम शकुंतला है और प्रियंवदा एंड अनसुईया उसकी फ्रेंड्स हैं। शकुंतला को trees, plants, birds and animals से बहुत अटैचमेंट है। वो इन सभी का बहुत ख्याल रखती हैं। इवन इन्हें दोस्त मानकर इनसे बातें भी करती हैं। तभी एक मधुमक्खी शकुंतला को परेशान करने लगती है। दुष्यंत सामने आकर उस मधुमक्खी को हटा देते हैं। फिर दुष्यंत शकुंतला से उसके बारे में पूछते हैं और शकुंतला कहती हैं कि वो सेज कण्व की डॉटर हैं। दुष्यंत कहते हैं कि सेज कण्व तो ब्रह्मचारी हैं। शकुंतला बताती हैं कि वो अडॉप्टेड हैं। असल में वो अप्सरा मेनका एंड क्षत्रिय किंग से सेज बने विश्वामित्र की डॉटर हैं। कण्व ऋषि से उसे यही पता चला है कि उसके फादर विश्वामित्र तपस्या करने जब हिमालय चले गए तो उसकी मदर उसे कण्व ऋषि के आश्रम में छोड़कर स्वर्ग चली गई। कण्व ऋषि ने उसे अपनी बेटी बनाकर आश्रम में रखा। इवन उन्होंने ही उसका नाम शकुंतला रखा। शकुंतला का ख्याल रखने की रिस्पॉन्सिबिलिटी कण्व ऋषि ने माता गौतमी को दी। शकुंतला क्षत्रिय फैमिली से है, ये जानकर दुष्यंत बहुत खुश थे क्योंकि अब उनकी मैरिज आसानी से हो सकती थी। मगर दुष्यंत शकुंतला को ये नहीं बताते कि वो हस्तिनापुर के किंग हैं। Act second, concealment of the telling. Act second की स्टार्टिंग में हम माधव्य से इंट्रोड्यूस होते हैं जो एक कोर्ट जेस्टर है और दुष्यंत का क्लोज फ्रेंड भी है। माधव्य दुष्यंत से कहता है कि उन्हें अब वापसी की प्रेपरेशन करनी चाहिए क्योंकि एक राजा का कैपिटल से इतने दिनों तक दूर रहना ठीक नहीं है। मगर दुष्यंत शायद ही उसकी बात माने क्योंकि आजकल वो पता नहीं किसके ख्यालों में खोए रहते हैं। दुष्यंत माधव्य को शकुंतला के बारे में बताते हैं। कॉन्वर्सेशन के बीच में ही सेज कण्व के आश्रम से दो ऋषि किंग दुष्यंत से मिलने आते हैं। ये दोनों डीमंस से प्रोटेक्शन के लिए दुष्यंत से हेल्प मांगने आए थे। दुष्यंत उनकी हेल्प करने को रेडी हो जाते हैं, लेकिन इसके जस्ट बाद हस्तिनापुर से क्वीन मदर का मैसेज आता है जो दुष्यंत को जल्दी हस्तिनापुर पहुंचने के लिए कह रही थी। दुष्यंत डिलेमा में थे कि किधर जाएं। लास्ट में वो माधव्य को अपनी जगह हस्तिनापुर जाने का कहते हैं और ख़ुद कण्व ऋषि के आश्रम जाते हैं। जाते जाते दुष्यंत माधव्य से कहते हैं कि वो तो मजाक कर रहे थे, उन्हें शकुंतला में कोई इंटरेस्ट नहीं है। ऐसा इसलिए वो कहते हैं क्योंकि शकुंतला से वो अपना रिलेशन सीक्रेट रखना चाहते थे। Act third, love's fruition. Act की स्टार्टिंग में ऑडियंस को बताया जाता है कि किंग दुष्यंत ने डीमंस से ऋषियों को बचाया और सेक्रेड राइट्स में कोई प्रॉब्लम नहीं आने दी। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि शकुंतला को फीवर हो गया है, लेकिन एक्चुअल में ये उसकी लव सिकनेस थी क्योंकि वो दिन रात दुष्यंत के बारे में ही सोचती रहती थी। प्रियंवदा शकुंतला को कहती हैं कि उसे अपनी फीलिंग्स एक लेटर के थ्रू दुष्यंत को बता देनी चाहिए। सो शकुंतला लेटर लिखती हैं। वो ये लेटर दुष्यंत को भेजने का सोच ही रही थी कि किंग दुष्यंत वहाँ आ जाते हैं। वो शकुंतला का लेटर पढ़ते हैं और बताते हैं कि वो भी शकुंतला को बहुत पसंद करते हैं।
Act four, Shakuntala's departure. Act four की स्टार्टिंग में दुष्यंत शकुंतला को गंधर्व मैरिज के लिए प्रपोज करते हैं। गंधर्व मैरिज में लड़का और लड़की अपनी मर्ज़ी से शादी करने के बाद पेरेंट्स को शादी के बारे में बताते हैं, कुछ वैसा ही जिसे आज के टाइम में हम लव मैरिज कहते हैं। दुष्यंत शकुंतला को बताते हैं कि वो हस्तिनापुर के किंग हैं, लेकिन शकुंतला कहती हैं कि उनके फादर कण्व अभी सोम तीर्थ से वापस नहीं आए हैं। जैसे ही वो वापस आएंगे वो उन्हें सब बताने के बाद ही दुष्यंत से शादी करेंगी। दुष्यंत शकुंतला को कन्विंस करने के लिए कहते हैं कि वो दोनों ही क्षत्रिय हैं और इसलिए वो अपनी मर्ज़ी से शादी कर सकते हैं। शकुंतला कन्विंस हो जाती हैं और दोनों शादी कर लेते हैं। इसके कुछ दिनों तक दोनों साथ रहते हैं। फिर दुष्यंत को स्टेट अफेयर्स की वजह से हस्तिनापुर जाना पड़ता है। दुष्यंत शकुंतला को अपनी रिंग देते हुए प्रॉमिस करते हैं कि वो सात दिनों में वापस आ जाएंगे। तब तक कण्व ऋषि भी वापस आ जाएंगे। फिर वो उन्हें सब बताकर शकुंतला को अपने साथ ले जाएंगे। शकुंतला बहुत ही दुखी मन से दुष्यंत को अलविदा कहती हैं। शकुंतला अपनी फ्रेंड्स को अपने और दुष्यंत की मैरिज के बारे में बताती हैं और वो उस रिंग के बारे में भी उन्हें बताती हैं। दुष्यंत के जाने के बाद शकुंतला बस उन्हीं के ख्यालों में ही खोई रहती थी। अगले दिन जब शकुंतला दुष्यंत के ख्यालों में खोई हुई थी तो दुर्वासा ऋषि कण्व आश्रम आते हैं, लेकिन शकुंतला उन्हें देखती भी नहीं है। शकुंतला के बिहेवियर से दुर्वासा ऋषि को लगता है कि वो उनकी इंसल्ट कर रही है। इस वजह से उन्हें शकुंतला पर गुस्सा आता है और वो शकुंतला को कर्ज देते हैं कि वो जिसको याद कर रही है वही उसे भूल जाएगा। शकुंतला दुष्यंत के ख्यालों में इस तरह से खोई थी कि उसे कर्ज का भी पता नहीं चलता। दुर्वासा ऋषि को ये कर्ज देते प्रियंवदा एंड अनसुईया देख लेती हैं। वो दुर्वासा ऋषि के पीछे जाती हैं और उन्हें शकुंतला की कंडीशन बताती हैं कि हस्बैंड से सेपरेशन की वजह से वो बहुत दुखी है। उसे तो ये भी पता नहीं चला कि आपने उसे कर्ज दिया है। आप उसकी कंडीशन को समझिए और उससे अनजाने में हुई इस गलती को माफ़ करिए। दुर्वासा ऋषि का गुस्सा कुछ कम होता है और वो कहते हैं कि अगर शकुंतला के हस्बैंड ने उसे अपनी कोई निशानी दी है तो उस निशानी को देखते ही उसे सब याद आ जाएगा। ऐसा कहकर दुर्वासा ऋषि चले जाते हैं। प्रियंवदा अनसुईया से कहती हैं कि वो ये कर्ज वाली बात शकुंतला को ना बताए क्योंकि वो तो पहले से ही बहुत दुखी है और वैसे भी शकुंतला के पास रिंग तो है ही, रिंग को देखते ही दुष्यंत को सब याद आ जाएगा। कण्व ऋषि तीर्थ से वापस आ जाते हैं। शकुंतला उनसे मिलने आती है बट वो काफ़ी हेसिटेट कर रही थी। कण्व ऋषि शकुंतला की पहनी रिंग से उसकी हेसिटेशन का रीज़न समझ जाते हैं। वो अपनी डिवाइन साइट से देख लेते हैं कि शकुंतला और दुष्यंत ने शादी कर ली है। कण्व ऋषि शकुंतला से कहते हैं कि उसके लिए दुष्यंत जैसा लाइफ पार्टनर तो वो भी नहीं ढूंढ सकते थे। माता गौतमी बताती हैं कि शकुंतला प्रेग्नेंट है। ये जानकर कण्व ऋषि की खुशी और बढ़ जाती है। इसके बाद छः महीने बीत जाते हैं लेकिन दुष्यंत शकुंतला को लेने नहीं आते। कण्व ऋषि को टेंशन होने लगती है कि कहीं दुष्यंत शकुंतला को भूल ही ना गए हों, इसलिए वो कहते हैं कि शकुंतला को दुष्यंत के पास जाना चाहिए। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि शकुंतला अपने सब साथियों means trees and plants, birds and animals को अलविदा कहती हैं कण्व ऋषि शकुंतला को विदा करते टाइम बहुत रोते हैं। शकुंतला भी आश्रम से जाते वक्त बहुत दुखी थी एंड फाइनली वो बोट पर हस्तिनापुर के लिए निकलती हैं। उनके साथ माता गौतमी एंड दो ऋषि श्रृंगरवा एंड शरद्वाता भी हस्तिनापुर जाते हैं। अपनी जर्नी के दौरान बोट पर से शकुंतला रिवर में हाथ डालती हुई जाती हैं, जिसे दुष्यंत की दी रिंग वहीं पानी में गिर जाती है, लेकिन शकुंतला इसे नोटिस नहीं करती। इस रिंग को एक फ़िश निगल जाती है। Act five, the repudiation of Shakuntala. Shakuntala माता गौतमी, श्रृंगरवा एंड शरद्वाता राजा दुष्यंत के पैलेस पहुंचकर अपने आने की खबर दुष्यंत तक पहुंचाते हैं। दुष्यंत सबसे मिलने आते हैं। माता गौतमी दुष्यंत से कहती हैं कि वो उसकी वाइफ शकुंतला को उसके पास छोड़ने आए हैं। शकुंतला की प्रेगनेंसी का भी वो दुष्यंत को बताती हैं, लेकिन दुष्यंत को तो शकुंतला याद नहीं थी, सो वो कहते हैं कि वो किसी शकुंतला को नहीं जानते। माता गौतमी को लगता है कि राजा ने शकुंतला को धोखा दे दिया है। शकुंतला कहती हैं कि अगर दुष्यंत ने उससे मैरिज नहीं करी है तो फिर उनकी दी हुई रिंग उसके पास कैसे आ गई। ऐसा कहकर वो अपनी फिंगर आगे करती हैं रिंग दिखाने के लिए, लेकिन रिंग फिंगर पर नहीं थी, सो शकुंतला ही झूठी प्रूव हो गई थी। दुष्यंत शकुंतला की ऑनेस्टी एंड वर्चुओसिटी पर क्वेश्चन रेज करते हैं और उसको वापस कण्व ऋषि के आश्रम ले जाने का कहते हैं। इस पर श्रृंगरवा कहता है कि शकुंतला झूठी प्रूव हो चुकी है, वो उसे अपने साथ नहीं ले जा सकते क्योंकि ऐसी वुमन कण्व ऋषि के आश्रम पर एक स्टेन होगी। ऐसा कहकर वो तीनों पैलेस से चले जाते हैं। इनमें से किसी को भी दुर्वासा ऋषि के कर्ज के बारे में नहीं पता था। दुष्यंत शकुंतला को बेबी के बर्थ तक पैलेस में ही रुकने का कहते हैं क्योंकि एक प्रोफेसी के अकॉर्डिंग किंग दुष्यंत का नेक्स्ट चाइल्ड बेटा होना है। सो कुछ ही दिनों में उन्हें पता लग जाता कि शकुंतला सच्ची है या झूठी। शकुंतला कहती हैं कि अगर वो उन्हें अब याद नहीं है तो बेटा होने के बाद कैसे याद आ जाएगी, अपनी चेस्टिटी का ये टेस्ट वो नहीं देने वाली। ऐसा कहकर शकुंतला मदर अर्थ से उसे अपने में समा लेने के लिए प्रे करती हैं। फिर एक ब्राइट लाइट शकुंतला पर गिरती है और शकुंतला वहाँ से गायब हो जाती हैं। दुष्यंत सोचते हैं कि अच्छा हुआ। शकुंतला को पैलेस से ले जाने वाली उनकी मदर मेनका थी। शकुंतला की मदर मेनका उसे हेवन में सेज कश्यप के आश्रम ले जाती हैं। सेज कश्यप लॉर्ड इंद्रा के फादर हैं। मेनका शकुंतला को कहती हैं कि यहाँ वो आराम से रह सकती हैं और कुछ ही टाइम की बात है, सब ठीक हो जाएगा। Act six, separation from Shakuntala. दो गार्ड्स एक फिशरमैन को किंग दुष्यंत के सामने लाते हैं क्योंकि उसके पास से उन्हें एक रॉयल रिंग मिली जिस पर दुष्यंत लिखा था। फिशरमैन बताता है कि उसे ये रिंग एक मछली के पेट में मिली थी। रिंग देखते ही दुष्यंत को सब याद आ जाता है कि ये वही रिंग है जो उन्होंने शकुंतला को दी थी। दुष्यंत को शकुंतला से कही हर एक बात याद आ गई थी। दुष्यंत उस फिशरमैन को रिवॉर्ड देकर वापस जाने का कहते हैं, लेकिन दिमाग पर बहुत जोर देने पर भी उन्हें ये समझ नहीं आ रहा था कि शकुंतला जब पैलेस आई थी तब उन्हें कुछ याद क्यों नहीं था और क्यों उन्होंने शकुंतला की इंसल्ट की। दुष्यंत अब बहुत उदास रहने लगे थे। फिर एक दिन लॉर्ड इंद्रा का मैसेंजर माटली दुष्यंत से लॉर्ड इंद्रा की तरफ से डीमंस से फाइट करने की रिक्वेस्ट लेकर आता है। दुष्यंत रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर उसके साथ हेवन चले जाते हैं। एक्ट सेवन, शकुंतला's प्रोस्पेरिटी। आगे की कहानी छः साल बाद की है। दुष्यंत डीमंस को हराने के बाद माटली के साथ अर्थ पर वापस आ रहे थे कि रास्ते में सेज मारिच का आश्रम दिखाई देता है। दुष्यंत उनकी ब्लेसिंग्स लेने का कहते हैं। माटली दुष्यंत को सेज मारिच के आश्रम छोड़कर चला जाता है। सेज मारिच सेज कश्यप के फादर थे एंड सेज कश्यप लॉर्ड इंद्रा के फादर थे। दुष्यंत आश्रम की तरफ जा रहे थे बट रास्ते में वो अराउंड छः साल के एक बच्चे को देखते हैं जो लॉयन के टीथ काउंट कर रहा था। दुष्यंत को क्यूरियोसिटी होती है कि इतना ब्रेव चाइल्ड किसका है। वो इस बच्चे के बारे में आसपास पता करते हैं तो उन्हें पता लगता है कि उस बच्चे का नाम सर्वदामना है। उसके गले में एक एम्यूलेट मीन्स तावीज़ है जिसे अगर कोई अननोन पर्सन टच करता है तो वो एम्यूलेट एक स्नेक बन जाता है। सर्वदामना अपनी मदर शकुंतला के साथ सेज कश्यप के आश्रम में रहता है। इस इन्फॉर्मेशन से दुष्यंत सोचते हैं कि शायद ये उनकी वाइफ शकुंतला ही हो और ये बच्चा सर्वदामना भी उन्हीं का हो। दुष्यंत सर्वदामना के पास जाते हैं और उसका एमुलेट टच करते हैं। उनके टच करने से एमुलेट में कोई चेंज नहीं होता। इसी बीच शकुंतला सर्वदामना को ढूंढते हुए वहां आ जाती हैं। दुष्यंत शकुंतला को देखकर बहुत खुश होते हैं। वो अपनी गलती की माफ़ी मांगते हैं और अपनी सडन मेमोरी लॉस के बारे में शकुंतला को बताते हैं और ये भी बताते हैं कि रिंग देखते ही उन्हें फिर से सब याद आ गया है। शकुंतला दुष्यंत को माफ़ कर देती हैं। सेज कश्यप इन तीनों को ब्लेसिंग्स देते हैं और ये तीनों हस्तिनापुर पैलेस आ जाते हैं। कण्व ऋषि को भी इस फैमिली रीयूनियन का पता लग जाता है और इस तरह इस प्ले की हैप्पी एंडिंग होती है। शकुंतला के बेटे सर्वदामना का बड़े होने पर नाम भरत पड़ा। इन्हीं के नाम पर हमारे देश को भारत कहा जाता है। अब बात करते हैं कालिदास जी के ओरिजिनल स्टोरी में किए चेंजेस की। ओरिजिनल स्टोरी में शकुंतला भरत के बर्थ के छः साल बाद राजा दुष्यंत से मिलने हस्तिनापुर जाती हैं। इसके अलावा भी शकुंतला एंड किंग दुष्यंत की स्टोरी के वेरियस वर्जन्स हैं, मगर सब में एक बात कॉमन है और वो है इस प्ले की happy ending. So I hope आपको ये प्ले समझ आ गया होगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you.